Welcome in the 10 minute show. अब शुरुआत करते हैं द 10 मिनट शो की, जिसमें आज हम लोग का टॉपिक है art and culture. First question, शास्त्रीय नृत्य कथकली किस राज्य से संबंधित है? जल्दी से बताइएगा, शास्त्रीय नृत्य कथकली किस राज्य से संबंधित है? याद रखना आज के पीपीटी से क्वेश्चंस रहेंगे जरूर, और कथकली संबंधित है बी ऑप्शन केरल से। नेक्स्ट, केरल के अगर हम लोग अन्य नृत्य को देखें तो कथकली में आपको मृणालिनी साराभाई और याद रखिएगा शिवरामन आनंद को जरूर याद रखना है। ये मेरे पेड में भी कंटेंट जाता है, आज मैं पहली बार आप लोगों को ये कंटेंट दे रहा हूं, ठीक है ना, आप लोगों को मैं ये कंटेंट दे रहा हूं। अगला, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? बताइएगा, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? जल्दी से बताइएगा, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? तो बिहू डी ऑप्शन असम का लोक नृत्य है। बिहू असम का लोक नृत्य है। बिहू तीन प्रकार का होता है, ये बात जरूर याद रखिएगा। बिहू कितने प्रकार का होता है? तो बिहू तीन प्रकार का होता है, ठीक है ना, ये भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे ये रहा, कूद नृत्य किस राज्य में होता है? कूद जम्मू एंड कश्मीर में होता है। जम्मू एंड कश्मीर में, जम्मू कश्मीर के जो अन्य नृत्य हैं उसमें आपको दंडी नाच जरूर याद रखना है, साथ ही साथ रौफ नाम का नृत्य आपको जरूर याद रखना है। रौफ नाम का नृत्य आपको जरूर याद रखना है। अगले क्वेश्चन पे जाएंगे, भारतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भारतनाट्यम किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? भारतनाट्यम आपके सी ऑप्शन तमिलनाडु का शास्त्रीय नृत्य है। और तमिलनाडु में भारतनाट्यम को करने वाली मृणालिनी साराभाई, लीला सैमसन, सोनल मानसिंह, ये बहुत ही उत्कृष्ट कलाकार हैं जो ये करते हैं, याद रखिएगा। अगला, हॉर्नबिल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? हॉर्नबिल त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? याद रखिएगा, हॉर्नबिल जो है ए ऑप्शन नागालैंड में मनाया जाता है हॉर्नबिल, ठीक है ना, नागालैंड में मनाया जाता है आपके हॉर्नबिल। अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं और देखते हैं कि अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ जाते हैं और अगला क्वेश्चन क्या है ये देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य कर्नाटक से संबंधित है? बताइएगा, कौन सा लोक नृत्य कर्नाटक से संबंधित है? कर्नाटक से संबंधित है आपके ए ऑप्शन यक्षगान। कई बार एग्जामिनेशन में पूछा जाता है यक्षगान। अभी जो पिछला सीएचएसएल हुआ था, पिछला सीजीएल हुआ, एमटीएस हुआ, उन सब में ये पूछा गया था। और यक्षगान यह नृत्य और नाट्य का मिश्रण है, भाषा कन्नड़ है और विषय पौराणिक होती है, याद रखिएगा। कर्नाटक से वीरगास से कुनीता और कुर्गा यह भी पूछता है आपके एग्जामिनेशन में। नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? ऑलवेज याद रखिएगा उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में कथक भी किया जाता है। उत्तर प्रदेश की लोक लोक कला चौक पूर्णा बेहद इंपॉर्टेंट है, बेहद इंपॉर्टेंट है। उत्तर प्रदेश में लोक नृत्य में रासलीला नौटंकी जो कि अक्सर आपके एग्जामों में आता है। एक बार एमटीएस के पेपर में मयूर नृत्य पूछा था, मयूर नृत्य एमटीएस के पेपर में पूछ चुका है।
इसमें अच्छा, ये तो कथक के कलाकारों का नाम आपसे पूछता है। कथक के कलाकार का नाम है सितारा देवी। जितने भी महाराज हैं वो सब के सब ऑलमोस्ट कथक के कलाकार हैं। ये एक छोटा सा हिंट होगा आपके लिए। पडवानी किस राज्य का प्रमुख लोक नृत्य शैली है? पडवानी आपके छत्तीसगढ़ का प्रमुख नृत्य शैली है, ठीक है ना, छत्तीसगढ़ का। और छत्तीसगढ़ से वैसे आपके तीजन बाई का नाम बड़ा इंपॉर्टेंट है जो पडवानी नृत्य को करती हैं। गणगौर भारत के किस राज्य का एक प्रसिद्ध त्योहार है? तो गणगौर भारत के ए ऑप्शन राजस्थान का एक प्रसिद्ध त्योहार है, ठीक है ना। गणगौर राजस्थान का एक प्रसिद्ध त्योहार है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, ठीक है ना, अगला आपके स्क्रीन पे आ, ये रण उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? हमेशा याद रखिएगा रण उत्सव गुजरात में मनाया जाता है, गुजरात में। नेक्स्ट, बाउल नृत्य किस राज्य का लोक नृत्य है? बाउल किस राज्य का लोक नृत्य है? बाउल है आपके पश्चिम बंगाल का लोक नृत्य। अन्य लोक नृत्य में वैसे लोक कला वहां की पश्चिम बंगाल की अल्पना भी पूछता है। छऊ एक ऐसा नृत्य है जो कम से कम तीन राज्य में किया जाता है, झारखंड में, पश्चिम बंगाल में, बिहार में छऊ किया जाता है। भांगड़ा, भांगड़ा सर निश्चित रूप से पंजाब का एक लोक नृत्य है और इसमें आपको याद रखिएगा भांगड़ा नृत्य पुरुषों द्वारा किया जाता है, वहीं पे जो गिद्दा नाम का नृत्य है वो महिलाओं के द्वारा किया जाता है। कभी-कभी क्वेश्चंस में यही बात पूछ देता है कि कौन सा पुरुषों का नृत्य है और कौन सा महिलाओं का नृत्य है। मिजोरम का लोक नृत्य कौन है? पाखू पिल्ला। मिजोरम का जो नृत्य है पाखू पिल्ला, ये अत्यंत फेमस है और मिजोरम से सांवलिया नाम का नृत्य भी पूछा जाता है जो मिजोरम के लोगों का एक पारंपरिक नृत्य है। मैं आपको बहुत क्लियर कर दूं, मुझे अच्छे से पता है कि मैं तेज पढ़ा रहा हूं, लेकिन रीजन उसका यह है कि मुझे इसे 10 मिनट के अंदर खत्म करना, ऑलरेडी हम लोग कुछ मिनट बर्बाद कर चुके हैं। कुचिपुड़ी कुछ राज्य का शास्त्रीय नृत्य है सर, आंध्र प्रदेश का। ये वो क्वेश्चन, वो पीपीटी है कि आपके पेपर में पूछना ही पूछना है। कुचिपुड़ी की नृत्यांगना यामिनी कृष्णमूर्ति, राधा रेड्डी, राजा रेड्डी और स्वप्न सुंदरी अक्सर पूछता है। न सिर्फ नृत्य, नृत्य से संबंधित पर्सन, लोक कला, ये भी आपसे पूछता है। अरुणाचल प्रदेश में मुखौटा नाम का युद्ध नृत्य होता है और अरुणाचल प्रदेश से दो चीजें, मुखौटा नृत्य, युद्ध नृत्य, यह भी पूछता रहता है। लावड़ी और लेक्शिमा ये आपके महाराष्ट्र में होता है। थोड़ा सा तेज सही करिएगा, थोड़ा सा तेजी से सही करिएगा, मतलब आंसर करिएगा। लोक नृत्य तमाशा और लेक्शिम, लावड़ी ये इंपॉर्टेंट है। यहाँ की लोक कला रंगोली आपके एग्जाम में अक्सर पूछता रहता है। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा नृत्य मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य है? मणिपुर का शास्त्रीय नृत्य ए ऑप्शन मणिपुरी है। लोक नृत्य की अगर मणिपुर की बात करें तो महारास और नटरास है।
सवारी और मुडरी किस राज्य का लोक नृत्य है? सवारी और मुडरी ओडिशा राज्य का लोक नृत्य है। अब ओडी, देखो अब ओडिशा में भी आपके छऊ है, छऊ बहुत कॉमन है तीन चार राज्य में, मैं आपके लिए इंपॉर्टेंट बता रहा हूं, ठीक है ना। ओडिशा का ओडिशी ये वाला आप लोग अक्सर पकड़ लेते हो, इसलिए मैं इसमें कुछ बोलने वाला ही नहीं हूं। अगला विदेशिया, विदेशिया सर झारखंड का लोक नृत्य है, झारखंड का। आप किसी भी राज्य का कोई भी एग्जाम दे रहे हो, ये लेक्चर इंपॉर्टेंट है, रहेगा और रह जाएगा। निम्न में से कौन सा उत्तराखंड का लोक नृत्य है? उत्तराखंड में सर गढ़वाल एक जगह है और गढ़वाली वहां पे नृत्य की जाती है। अगला क्वेश्चन, जबकि मैं ये बता दूं, ये पीपीटी मेरे पेड क्लास के स्टूडेंट जानते होंगे, मैं उनके लिए प्रयोग करता हूं, लेकिन आज मैं आप लोगों के लिए प्रयोग किया कि जरा सा देखिए कि पेड क्लास भी कैसे चलती है और द 10 मिनट शो का कंटेंट क्या होता है। छपेली किस राज्य का लोक नृत्य है? डी ऑप्शन हिमाचल प्रदेश का लोक नृत्य है, ठीक है ना, हिमाचल प्रदेश का। अगला क्वेश्चन, लाहो और दक्कनी सीजीएल में, एमटीएस में कई बार पूछा है। हम तो फेमस वाले कुचिपुड़ी, भारतनाट्यम, कथक ये रट के जाते हैं और ये आता है तो नंबर कट जाते हैं। इसका राइट आंसर आपके सी ऑप्शन गोवा मेघालय। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक सुशीर वाद्य है? मतलब जो सुशीर वाद्य कहा जाता है बांसुरी को, ठीक है ना। बांसुरी बजाने में राजेंद्र कुलकर्णी, पन्नालाल घोष, पन्नालाल घोष और राजेंद्र प्रसन्ना, हरिप्रसाद चौरसिया, ये बड़े इंपॉर्टेंट नाम है। निम्नलिखित में से कौन प्रसिद्ध वायलिन वादक है? वायलिन वादक है प्रोफेसर टी एन कृष्णन। न सिर्फ नृत्य बल्कि वाद्य यंत्र के भी क्वेश्चन इसमें कवर हैं। अल, अल्बर्ट आइंस्टीन वायलिन बहुत अच्छा बजाते थे, सोचो ये साइंटिस्ट हैं लेकिन वायलिन में नंबर एक पे थे। निम्नलिखित में से कौन सा वाद्य यंत्र वायु द्वारा संचालित होता है? जाहिर सी बात है सर, सहनाई। सहनाई को उस्ताद बिस्मिल्लाह खां वायु द्वारा। सहनाई वादक में बिस्मिल्लाह खां और दयाशंकर जगन्नाथ का नाम आपसे एग्जाम में ज्यादा पूछता है। मैं बार बार कहूंगा कि मैं लेक्चर को तेज ले रहा हूं, बहुत तेज बोल रहा हूं, उसका कारण यह है कि एग्जाम हॉल के बाहर आपको यह दोहराने में मेरा लेक्चर बहुत मदद करेगा। तबला का प्रचालन किसने किया था सर? तबला और आपके क्या कहते हैं आ, सितार और कव्वाली सभी के जनक आमिर खुसरो हैं। अगला, अच्छा जितने महाराज हैं, किशन महाराज, गुदई महाराज, अच्छन महाराज, सब लोग तबला वादक हैं। वाद्य यंत्र सितार का जनक सर, सितार का जनक भी आमिर खुसरो, कव्वाली का जनक भी आमिर खुसरो, तबला का जनक भी आमिर खुसरो, और सितार में पंडित रविशंकर का नाम, निखिल बनर्जी और विलायत खां, ये चार नाम आपके अन्य इंपॉर्टेंट हैं। एस बालाचंद्रन का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? सर एस बालाचंद्रन का संबंध बी ऑप्शन वीणा से है। वीणा वादक बी दोरोस्वामी, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है, बदरुद्दीन टांगर जी। जितने लोग आप लोग सीरियस तैयारी करते होंगे आपको पता होगा कि ये ऑप्शन में नाम अक्सर दिखते रहते हैं। आज का सेशन मैं लिख करके देता हूं कि आपको एक से दो क्वेश्चन हर एग्जाम में मिलने वाला है। सततंत्री वीणा किस वाद्य यंत्र को कहा जाता है? डी ऑप्शन संतूर को कहा जाता है। संतूर वादक शिव कुमार शर्मा और भजन सोपोरी बहुत इंपॉर्टेंट है, इनका निधन भी हुआ है अभी कुछ दिन पहले शिव कुमार शर्मा जी का, तो निश्चित तौर पे एग्जाम में पूछ सकता है। दयाशंकर जगन्नाथ का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? सर सरोद से है।
सरोद वादक में अक्सर जो एग्जाम आपके पेपर में पूछता है, अलाउद्दीन खां, हाफिज खां और जरीन दारूवाला। मैं उन नामों के नीचे अंडरलाइन कर रहा हूं जो आपके एग्जाम पेपर में अक्सर आपको दिखते हैं। ये कुछ अन्य वाद्य यंत्र हैं, ठीक है ना। अब कुछ त्योहारों की बात कर लें तो केरल में ओणम बड़ा फेमस है, असम से बिहू आपको याद रखना है, जम्मू कश्मीर से आपको मुख्य रूप से चैत्र चौदस याद रखना है, तमिलनाडु से आपको पोंगल और जलीकट्टू, ये मैं याद रखने के लिए बस बोल रहा हूं। नागालैंड से हार्नबिल आपके एग्जाम में जरूर पूछता है, कर्नाटक से आपको हम्पी त्योहार जरूर पूछता है, उत्तर प्रदेश से आपको गणगौर और अक्षय तृतीया, राजस्थान से आपको धुलुंडी जो होली के अवसर पर खेला जाता है, और गुजरात से आपको मोढेरो नृत्य ये पूछता है, पश्चिम बंगाल से डोल पूर्णिमा इंपॉर्टेंट है, पंजाब से आपको लोहड़ी और बैसाखी इंपॉर्टेंट है। ये सारे आपको मैं पीडीएफ के माध्यम से दे दूंगा, तो ये बात आप ध्यान रखेंगे। और हाँ, इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए कि सर ये सारे पीडीएफ में जरूर दे देना, एक ही आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज और प्लीज, वो नीले रंग की पट्टी पे अड्डा का ऐप लगा हुआ है, आप ऐप डाउनलोड कर लें। जो लोग इस लेक्चर को बाद में देखेंगे, इसी लेक्चर के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अड्डा के ऐप की लिंक दी हुई है, आप उसे डाउनलोड कर लीजिएगा। आपको ऐप पे कल दोपहर तक इसकी पीडीएफ मैं सेंड करूंगा, लेकिन ऐप आप अभी डाउनलोड करें जो नीले रंग की पट्टी पे दिया हुआ है। मैं उम्मीद करता हूं कि आज का द 10 मिनट शो आपको सबसे ज्यादा विध्वंसक और मजेदार मिलेगा। तो थैंक यू सो मच विध्वंसक नंबर के टर्म में। और वो जो शुरू में दो तीन मिनट मेरी वजह से कुछ मिनट, दो तीन क्यों कुछ मिनट खराब हुए, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूं। अगर आपको लेक्चर पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच. अपना ध्यान दें, अपनों का ध्यान दें। हमेशा याद रखना, ये लेक्चर मैं इसलिए तेजी से लेता हूं कि आपको कम समय में ज्यादा कुछ मिले, ठीक है ना। ऐप डाउनलोड कर लीजिए, अभी भी नीली पट्टी पे लिंक दिया हुआ है। और इस लेक्चर को जो लोग बाद में देखें, कंटेंट के ऊपर स्पीड और आपके लिए जो मैंने कम समय में एक कोशिश की वो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मैं आप सभी के एक एक कमेंट पढ़ता हूं, वो भले हजार डेढ़ हजार कमेंट क्यों ना हो जाए, मैं पढ़ता जरूर हूं। आपका छोटा सा थैंक्स मेरे मनोबल को बढ़ाता है। तो थैंक यू सो मच. अपना और अपनों का ध्यान दीजिएगा। कल सुबह आठ बजे करंट अफेयर की क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। पीडीएफ, एक बात याद रखना, पीडीएफ इसकी कल निश्चित ऐप पे आपको अवेलेबल रहेगी, आज नहीं रहेगी, कल रहेगी, लेकिन ऐप आज डाउनलोड कर लें और आशुतोष त्रिपाठी उस ऐप में नाम लिखा हो, ये बात थोड़ा सा आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। Thank you sir, thank you, bye bye.